मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan ने kamalnath को वोटों के लिए पागल कहा, जिस पर पूर्व मुख्यमंत्री kamalnath ने ट्वीट करते हुए शिवराज को खूब खरी खोटी सुनाई। kamalnath ने ट्वीट में लिखा, पूरी दुनिया देख रही है कि madhyapradesh का मुख्यमंत्री कैसी हरकतें कर रहा है। उनके भीतर की सारी सभ्यता, मर्यादा और संस्कार समाप्त हो चुके हैं। वो सड़क छाप गुंडों की भाषा बोल रहे हैं।
मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan और पूर्व मुख्यमंत्री kamalnath में जुबानी जंग खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही। दोनों एक दूसरे पर तीखे बयानों से हमला करने का कोई मौका भी नहीं छोड़ रहे। हाल ही में kamalnath ने एक रोजा इफ्तार पार्टी में बीजेपी को दंगा फसाद कराने वाली पार्टी बताया था, जिस पर शिवराज ने पलटवार करते हुए कहा था कि madhyapradesh में ना तो कहीं दंगे हो रहे हैं और ना ही कहीं अशांति है। kamalnath वोटों के लिए इतने पागल हो गए हैं कि वो हर जगह अशांति और दंगे देखना चाहते हैं जिससे उन्हें वोट मिले। अब मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan के इस पागल वाले बयान को लेकर kamalnath ने ट्वीट करके लिखा है कि शिवराज, आप मेरा कुछ दिनों पहले अंत कराना चाहते थे और आज आप मुझे पागल कह रहे हैं। पूरी दुनिया देख रही है कि madhyapradesh का मुख्यमंत्री कैसी हरकतें कर रहा है। उसके भीतर की सारी सभ्यता, मर्यादा और संस्कार समाप्त हो चुके हैं। वो सड़क छाप गुंडों की भाषा बोल रहा है। kamalnath ने ट्वीट में लिखा कि मुझे अपमान का डर नहीं है, मैं पिछले 44 वर्षों से जनता की सेवा कर रहा हूं और आखिरी सांस तक करता रहूंगा, लेकिन दुख मुझे इस बात का है कि madhyapradesh जैसे महान राज्य के मुख्यमंत्री की कुर्सी पर ऐसे कुंठित विचारों वाला व्यक्ति बैठा है। ऐसे व्यक्ति का मुख्यमंत्री होना प्रदेश की 8 करोड़ जनता का अपमान है। शिवराज, आपने अपने शासनकाल में madhyapradesh की शांति भंग कर दी है। जब आप मुझे गाली दे रहे थे उस समय हजारों कर्मचारी आपके विरोध में प्रदर्शन कर रहे थे। आपने हर वर्ग के जीवन से सुख शांति का हरण कर लिया है। 18 साल में आपने पूरी एक पीढ़ी बर्बाद कर दी है। इतिहास आपको कभी माफ नहीं करेगा।
वो खबरें जो आपके काम की हैं।
वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है।
हर आम और खास से जुड़े मसले,
हर मसले का सटीक विश्लेषण।
हम करते हैं सत्य का अन्वेषण। dakhal news
आपके हक में।